Hi guys welcome back to my channel online help and tricks. तो गाइस आज के वीडियो में आप लोगों को मैं फिर से और एक लोन एप्लीकेशंस का रिव्यू दूंगा। इस एप्लीकेशंस का नेम है क्रेडिट लोन। तो गाइस इस एप्लीकेशंस पे लोन अप्लाई करने से पहले इस वीडियो को आप लोग जरूर इन तक देखिएगा। इस वीडियो के अंदर आप लोगों को मैं क्रेडिट लोन एप्लीकेशंस का लोन प्रोसेस के बारे में पूरा डिटेल्स में बताऊंगा और गाइस उसके साथ साथ ये बताऊंगा कि इस एप्लीकेशंस की तरफ से कितना तक की लोन प्रोवाइड किया जाता है और ये एप्लीकेशन लोन प्रोवाइड करता है कि नहीं और क्रेडिट लोन एप्लीकेशन रियल है या फेक है। तो गाइस क्रेडिट लोन एप्लीकेशंस को ओपन करने के टाइम पहला इंटरफेस इस टाइप का आ जाता है, maximum loan amount up to twenty thousand. तो नीचे गेट मनी का ऑप्शन है, ये पे क्लिक करने के बाद आ जाएगा साइन इन का ऑप्शन। साइन इन करने के बाद इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा। तो ये पे आप लोगों को फिल करना होगा बेसिक इन्फॉर्मेशन, वर्क इन्फॉर्मेशन और लास्ट में बैंक इन्फॉर्मेशन। तो गाइस सारी डिटेल्स फिल करने के बाद आ जाएगा लोन अमाउंट और टेन्योर डे चूज करने का ऑप्शन। तो गाइस सपोज आप लोगों ने इस एप्लीकेशन की तरफ से ten thousand loan one hundred eighty days के लिए सिलेक्ट किए है, ठीक है। और नीचे आप लोगों को एक सिक्योरिटी डिपॉजिट दिखने को मिल जाएगा फोर हंड्रेड ट्वेंटी नाइन रुपीज़। तो गाइस यहाँ पे ये कहा जाता है कि अगर कोई क्रेडिट लोन एप्लीकेशंस की तरफ से ten thousand loan one hundred eighty days के लिए लेना चाहते हैं तो पहले एक सिक्योरिटी डिपॉजिट पे करना होगा फोर हंड्रेड ट्वेंटी नाइन रुपीज़। तो गाइस अभी बात यह है कि अगर आप लोग क्रेडिट लोन एप्लीकेशंस की तरफ से टेन थाउजेंड लोन पाने के लिए पहले four hundred twenty nine rupees security deposit pay कर देते हैं तो आगे जाके लोन मिलेगा या नहीं मिलेगा इसका कोई गारंटी नहीं है। आगे जाके आप लोगों के साथ लोन के नाम फ्रॉड भी हो सकता है। और गाइस क्रेडिट लोन एप्लीकेशंस के खिलाफ आप लोगों को प्ले स्टोर में काफ़ी सारे नेगेटिव रिव्यू दिखने को मिल जाएगा, जैसे कि पहला रिव्यू देख सकते हैं money thief app and pure fraud. नीचे और व्यू पे ये कहा गया कि आस्किंग मनी नो लोन्स। नीचे और व्यू देख सकते हैं फर्जी ऐप पहले फोर हंड्रेड ट्वेंटी नाइन रुपीज़ मांग रही है और लास्ट व्यू पे ये कहा गया है कि फेक कंपनी। तो गाइस क्रेडिट लोन एप्लीकेशंस के बारे में आप लोगों को क्रिटिकल पे काफ़ी सारे नेगेटिव रिव्यू दिखने को मिल जाएगा और हर एक रिव्यू पे ये कहा गया है कि क्रेडिट लोन एप्लीकेशन एक फेक एप्लीकेशन है। और गाइस मेरी तरफ से मैं कभी भी इस टाइप का लोन एप्लीकेशन लोन के लिए प्रेफर नहीं करता जो लोन एप्लीकेशन लोन के लिए पहले एडवांस पैसा मांगता है। और गाइस क्रेडिट लोन एप्लीकेशन हो या अलग कोई भी लोन एप्लीकेशन हो, अगर आप लोगों को कहता है कि लोन के लिए पहले एक एडवांस पैसा पे करना होगा तो आप लोग ऐसा बिल्कुल मत कीजिए। अगर आप लोग लोन के लिए पहले एडवांस पैसा पे करते हैं तो आगे जाके लोन मिलेगा या नहीं मिलेगा इसका कोई गारंटी नहीं है। आगे जाके आप लोगों के साथ लोन के नाम फ्रॉड भी हो सकता है। तो गाइस इस टाइप का लोन ऐप से सावधान रहे और लोन के लिए पहले एडवांस पैसा पे ना करें। तो कैसे ही था आज का एक छोटा सा जानकारी। तो आप लोगों के साथ मुलाकात हो रहा है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।